Hello my dear students, good afternoon to all of you. मैं आकाश पाठक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल योद्धा defence patna। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे इस सेशन में प्रैक्टिस, ये मैथ्स प्रैक्टिस क्लास पाँच है और अभी तक चार मैथ्स का प्रैक्टिस क्लास हो चुका है, जिसमें हम लोगों ने चालीस क्वेश्चन जो कि ऑल क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बेस्ड हैं। ठीक है, तो उन सभी क्वेश्चनों को हमने देखा है और बहुत बेहतर तरीके से सॉल्व किया है। आज हम लोग देखेंगे फिर से दस क्वेश्चन का, और इस सेशन में हम लोग सीखेंगे, इस सेशन में कुछ नया सीखेंगे। और वो सीखने वाली चीज़ क्या होगी कि जब आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर में बैठिएगा तो क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है, आपको किस मेथड को कहाँ पे यूज करना है, उन सभी चीज़ों के बारे में मैं, मैं बात करूँगा। ठीक है, तो इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक बात बोल दूं कि आप सभी अंत तक बने रहिएगा और हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, और हर क्वेश्चन को मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ उसको भी आप सभी देखिएगा और समझिएगा। ठीक है, तो फटाफट एक बार कमेंट कर दें, आप सभी जितने अभी तक जुड़े हुए हैं एक बार कमेंट कर दें। जैसे अटेंडेंस लगाना होता है उस तरीके से आप अटेंडेंस लगा दें। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन के तरफ। ओके, तो चलिए क्वेश्चन के तरफ, और आज का ये पहला क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन में बस थोड़ा सा आपको ध्यान देने वाली बात क्या है कि यहाँ पे जो है आपका वो जीरो रूट में ही, ये रूट में क्या है आपका zero point zero six one और फाइव और प्लस एक्स है। ठीक है, और ये रूट में है, बाकी का ये प्लस और ये वाला पार्ट यहाँ पे लिख लो। ठीक है, और यहाँ पे आपका सैंतीस दशमलव दो और पाँच है। ठीक है, <clears throat> अब आप इस चीज़ को सॉल्व करिए फटाफट, आप सभी स्टूडेंट इस चीज़ को सॉल्व करें। ठीक है, देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले आता है। ओके, तो चलिए फिर हम इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को देखते हैं कि किस तरीके से आप इस सभी क्वेश्चंस को आप सॉल्व करोगे। जैसा कि ये रूट में है तेरह सौ उनहत्तर, तो आप जानते हो कि ये जो है वो आपका सैंतीस का, किसका, थर्टी सेवन का वो क्या है, स्क्वायर है। ठीक है, तेरह सौ उनहत्तर का अगर आप स्क्वायर रूट निकालो तो सैंतीस होगा, प्लस यहाँ पे क्या है आपका ये वाला टोटल पार्ट हम लिख देते हैं। ठीक है, ये क्या है आपका जीरो दशमलव जीरो सिक्स वन फाइव। ठीक है, यहाँ पे भी थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, और प्लस ये है आपका एक्स इक्वल टू ये क्या है आपका सैंतीस दशमलव दो और पाँच। ठीक है, आप क्या करिए कि इस सैंतीस को अगर आप इधर ला के माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा आपके पास, जीरो दशमलव जीरो सिक्स वन और फाइव प्लस एक्स इक्वल टू क्या बचेगा, जीरो पॉइंट टू फाइव। ठीक है, और ये क्या था आपका रूट था। रूट को अगर हम हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, यानी दोनों तरफ हम वर्ग करेंगे, तो वर्ग करेंगे तो आप बताइए कि इस साइड क्या होगा, पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है, छः सौ पच्चीस।
क्लियर। और यहाँ पे एक जीरो और यहाँ पे एक डेसिमल दे दो, ठीक है, जीरो दशमलव और यहाँ पे एक दशमलव होगा और जीरो सिक्स टू फाइव। अब इस पार्ट को अगर आप इस साइड लाकर आप माइनस करोगे तो आप बताओ क्या बचेगा, जीरो दशमलव जीरो जीरो वन जीरो, यही बचेगा। तो देन एक्स बराबर आपका क्या आएगा, यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू क्या आएगा आप बताओ। तो आपका एक्स बराबर क्या होगा मेरे दोस्त, जीरो दशमलव जीरो दशमलव जीरो वन जीरो, ठीक है, वन जीरो, यही होगा। अब यहाँ से अगर आप डेसिमल को हटाइएगा तो नीचे में क्या होगा आपका चार जीरो हो जाएगा, एक दो तीन और चार। यहाँ से एक जीरो और ये जीरो कैंसिल हुआ तो आपके पास क्या बचा, एक बटा एक हज़ार। आप इस एक हज़ार को ऊपर लेके जाइएगा तो दस के पावर ये माइनस थ्री होगा, जो कि आपका आंसर क्या होगा, डी। थोड़ा सा हम आपको समझाने के वे में थोड़ा सा टाइम ले लिए, वरना ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत आसान था। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। ये क्वेश्चन को आप देखिएगा कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। आपसे पूछा क्या है, ए और बी का वैल्यू पूछा है। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के सोल्यूशन से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप सभी फटाफट एक बार कमेंट करके बताइए कि आपको ये सेशन आपको हेल्पफुल लग रहा है, आप कितना समझ पा रहे हैं और कितना आपको मज़ा आ रहा है, ठीक है। और फटाफट एक बार आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर करें, ठीक है। एक बार आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर करिए सभी स्टूडेंट। तो चलिए फिर हम इस क्वेश्चन के सोल्यूशन को देखते हैं। क्या कह रहा है कि five plus two root three है ऊपर में और यहाँ पे seven plus four root three है। आप क्या करोगे कि ये जो आपका है, ठीक है, यहाँ पे क्या है आपका फाइव प्लस, यहाँ पे समझिएगा टू रूट थ्री अपन सेवन प्लस ये क्या है आपका फोर रूट थ्री है। आप हर परिमेयकरण करोगे तो ऊपर में सेवन माइनस फोर और ये हो गया आपका रूट थ्री भाई मेरे, और नीचे में आपका सेवन माइनस फोर और यहाँ पे हुआ आपका रूट थ्री। ये क्या हो गया आपका किस फॉर्मेट में बना, तो A plus B A minus B यानी A square minus B square, यानी कि सात का स्क्वायर आप करोगे तो क्या होगा उनचास होगा, समझते रहिएगा उनचास और प्लस माइनस होगा साइन, चचऊ का सोलह और ये रूट थ्री का होगा आपका थ्री, यानी कि सोलह और तिया अड़तालीस, उनचास में से आप अड़तालीस को घटाइएगा तो मेरे दोस्त क्या होगा, नीचे का टोटल पार्ट का क्या आ जाएगा, वैल्यू वन हो जाएगा। और ऊपर वाले के पार्ट को अगर आप मल्टीप्लाई करिएगा, समझिएगा अगर आप ऊपर वाले पार्ट को अगर मल्टीप्लाई करते हैं नीचे वाले का तो टोटल वैल्यू क्या आ गया, वन आ गया मल्टीप्लाई करने पे। ऊपर वाले पार्ट को क्या करोगे आप, करोगे तो क्या होगा यहाँ पे कि सात पाँचे पैंतीस, समझिएगा यहाँ पे क्या होगा आपका पैंतीस, सात दूनी चौदह, यहाँ पे क्या होगा सात दूनी चौदह, तो यहाँ पे क्या होगा आपका प्लस चौदह रूट थ्री होगा।
ठीक है, और माइनस पंचौ का बीस, यानी कि यहाँ पे क्या होगा आपका बीस रूट थ्री और प्लस यहाँ पे क्या होगा प्लस इंटू माइनस, तो ये माइनस होगा, यहाँ पे प्लस है और ये माइनस, और यहाँ पे क्या होगा, एक मिनट, यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस का साइन है तो मल्टीप्लाई करिएगा तो माइनस होगा, और टू रूट थ्री और फोर रूट थ्री क्या होगा, चार दो आठ थ्री का, ये हो गया आपका चौबीस। नीचे में तो टोटल का वैल्यू आपका वन आया था, तो इसको लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ओके, अब आप यहाँ पे क्या देखते हो कि ये पैंतीस हुआ और यहाँ पे माइनस चौबीस हुआ, तो यहाँ पे आप माइनस करोगे इसको तो क्या होगा आपका ग्यारह होगा। ये चौदह रूट तीन है और ये बीस रूट तीन है, तो यहाँ पे क्या है आपका प्लस और ये माइनस सिक्स रूट थ्री हम लिख सकते हैं, ठीक। और यहाँ बराबर क्या दिया हुआ था आपका, ये पार्ट दिया हुआ था A plus B root three, ठीक है। तो हम यहाँ पे माइनस को क्यों कॉमन में ब्रैकेट में कर दिए, क्योंकि ये मेरा प्लस साइन था तो यहाँ पे प्लस साइन रखने के लिए। अब आप यहाँ से क्या समझ पाओगे, देखिए यहाँ पे कि आपका ए का जो वैल्यू है वो आप सिमिलरिटी से यहाँ पे आप दिखा सकते हो कि ए का वैल्यू आपका 11 है और यहाँ पे बी का जो है वैल्यू वो क्या है आपका माइनस सिक्स है। तो देखिए ऑप्शन कौन सा है, यानी कि टू का A option is right answer. Clear है आपको किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आई होप आप बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अगर आप इस क्वेश्चन को समझ पाए हैं तो प्लीज़ एक बार कमेंट करिए, कमेंट सेक्शन में आप आकर कमेंट करो कि आपको ये क्वेश्चन कितना समझ में आया। ओके, अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आते हैं तो आप हमारे Telegram channel से जुड़िए, या फिर अगर आप यहीं पे कमेंट कर दें, सेक्शन में कमेंट सेक्शन आपके लिए है। अगर आप यहाँ पे कमेंट करते हैं तो हम आपको नेक्स्ट डे उस सोल्यूशन का सोल्यूशन दे दूंगा, ठीक है, उस क्वेश्चन का। चलिए ये रहा आपका तीन क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है कि पांच क्रमिक, क्रमिक का मतलब होता है, आप समझिएगा, पांच क्रमिक का मतलब होता है लगातार, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि पांच जो है वो क्रमिक प्राकृत संख्या है, नेचुरल नंबर का औसत जो है वो एम है। हमेशा याद रखिएगा कि जब भी अगर एक, दो या तीन का एवरेज होगा वो आपका बीच का होगा, ये हमने आपको बता चुका है पहले ही। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि पांच क्रमिक, तो लेट अगर हम मान लेते हैं एक, दो, तीन, चार और पाँच है, तो इसका बीच का जो संख्या है वो कौन सा है आप बताना। तो ये आपका तीन, यानी इसका एक से पाँच तक का लगातार प्राकृतिक संख्या का औसत जो होगा वो क्या होगा आपका तीन होगा। हम यहाँ पे आपको लिख देते हैं तीन। लेकिन अब क्या पूछ रहा है समझिएगा कि अब कह रहा है कि यदि अगली तीन प्राकृतिक संख्याओं को भी मिलाया जाए तो तीन प्राकृतिक संख्या पाँच के बाद क्या होगा, एक आपका छः होगा, एक आपका सात होगा, एक आपका आठ होगा। तो जब भी इस सिचुएशन में हो, यानी कि नंबर क्या है यहाँ पे सम है एक दो तीन चार, यानी टोटल आठ नंबर है, एक दो तीन चार, ये पाँच छः सात और आठ। तो इसका एवरेज कैसे निकालेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको हम एवरेज निकालने का बहुत आसान सरल तरीका बताते हैं कि यहाँ से आप तीन को हटाइए और यहाँ से तीन को डिजिट को हटाइए, बीच में कितना डिजिट बचा आपका चार और पाँच नौ, यानी नौ में आप दो से डिवाइड कर दीजिए तो यहाँ से एक से आठ तक का टोटल का एवरेज आ जाएगा आपका साढ़े चार, ठीक है।
तो जब आपका एक से पाँच तक का टोटल नंबर था तो आपका एवरेज आया था मेरे दोस्त तीन आया था। अगर आप इसमें छः, सात और आठ को इंक्लूड कर दिए तो अपना एवरेज क्या हो गया, साढ़े चार हो गया। तो इसमें यही तो पूछा है ना कि औसत में एम से कितना अधिक होगा, ठीक है। तो एम यानी कि पहले औसत कितना आया था तीन, अब आ गया आपका साढ़े चार, तो कितना ज़्यादा हुआ, तो मेरे भाई वन पॉइंट फाइव ज़्यादा हुआ, यानी कि option B is right answer. देखिए किस तरीके से हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे रहे हैं आपके सामने। मैं मैं यह दावे के साथ कह सकता हूँ, ठीक है, कि आप जिस तरीके से अभी पढ़ाई कर रहे हो ना, वो बहुत बहुत रेयर केस में आपको समझाने वाले होंगे और आपको बताने वाले होंगे, लिटरली बता रहा हूँ, ठीक है। आप कहीं भी घूम लो, तो इसलिए आप प्रॉपर वे में क्लास लीजिए, ठीक है। ये ग्रुप वाई का मॉक है, इसको मजाक में मत लिया करिए। यहाँ पे लाइफ आपका सेटल हो सकता है, अगर आप एक भी गलती करते हैं तो आप बहुत दूर चले जाइएगा। तो वो दूरी को आप भरने के लिए हर एक अपना हथकंडा अपनाइए। आप डेली क्लास आइए, डेली प्रैक्टिस करिए, हर एक क्वेश्चन का आंसर करिए कमेंट सेक्शन में। लेकिन आप सभी को हम देखते हैं कि कमेंट आपका आ ही नहीं रहा, बताइए, ऐसी थोड़ी होता है। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। ये रहा चौथा क्वेश्चन। अगर आपको मैं एक बात और बता दूं कि अगर आपको लगता है कि सभी स्टूडेंट अगर इस लॉकडाउन में, ठीक है, इस लॉकडाउन में शांत पड़े हुए हैं, तो ये आपका जो सोच है वो बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। आप हमेशा याद रख लो, बिल्कुल गलत गलत है। आप इस लॉकडाउन को लॉकडाउन के तरह लें, अपना लक को डाउन नहीं करिए, ठीक है। अगर इस लॉकडाउन में अगर आपका लक डाउन हो गया ना भाई साहब, तो बहुत भारी परेशानी उठानी पड़ेगी अपने भविष्य में। तो इसलिए आप रेगुलर प्रैक्टिस करिए, रेगुलर क्लास आइए। यहाँ योद्धा पे हर एक क्लास स्टार्ट है, इंग्लिश का क्लास चलता है, मैथ्स का चलता है, इंग्लिश का स्पोकन चलता है। आप सभी क्लासों को अटेंड करना सीखिए, आदत डालिए अगर छूट चुका है तो, ठीक है। बस एक होता है ना, अच्छे विद्यार्थी के लिए कुछ बातें कहना और वो विद्यार्थी उस कुछ बातों का बहुत सारा मतलब निकाल के और अपने आप को अंतर्ध्यान कर लेता है, वही एक बेहतर विद्यार्थी का पहचान है। तो आप उस पहचान पे खरे उतरिए, ओके। चलिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है देखिएगा, इस क्वेश्चन को कैसे हम तोड़ेंगे। यदि दो संख्याओं का योग क्या है बाईस है और उनका वर्गों का योगफल, यानी कि अगर एक संख्या ए है तो एक संख्या बी है और उनका A square plus B square क्या है आपका चार सौ चार है। लेकिन आपको इस मेथड से बिल्कुल नहीं बनाना, मैं कह रहा हूँ आपको इस मेथड से बिल्कुल नहीं बनाना। अगर आप बनाने बैठो तो बहुत टाइम लग जाएगा। आपको क्या करना है देखिए, ठीक है, कि आपको क्या करना है देखिएगा यहाँ पे कि आपका दो संख्या है और इसका 404 है। हम इसको कैसे तोड़ेंगे, यहाँ पे अगर हम 400 कर दें और यहाँ पे 4 कर दें और यहाँ पे अगर हम 20 कर दें और यहाँ पे प्लस दो कर दें तो क्या फ़र्क पड़ता है बताइए। 20 का स्क्वायर क्या होता है आप बताओ, 400 होगा, और दो का स्क्वायर क्या होता है आपका 4 होगा। अब इन दोनों को अगर हम इनके वर्ग ही है ना, 20 क्या है 400 क्या है, 20 का वर्ग है, ये 4 क्या है, ये 2 का वर्ग है, ठीक है। अब इन दोनों के वर्ग का योगफल क्या होगा, 404 होगा। तो यही पूछा है ना, तो ये दोनों जो डिजिट हैं 20 और दो, इनका गुणनफल क्या होगा, तो मेरे दोस्त चालीस होगा। कितना आसान तरीके से हम आपको समझाते हैं। हाँ, आपको कभी पता चलेगा कि हम कभी नहीं पकड़ पाए तो, तो उसका भी उपाय है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप पकड़ नहीं पाओगे, ठीक है। इसीलिए आपको कम से कम पचास तक का स्क्वायर याद होना चाहिए, कम से कम पचास तक का स्क्वायर याद होना चाहिए। आप चीज़ों को तोड़ लोगे, जैसे कि मैंने वहाँ पे बोल दिया ना कि सैंतीस का स्क्वायर है तेरह सौ उनहत्तर, तो वो कैसे बोल पाया मैं, हमें याद है। और अगर आप चाहें तो सेकेंडों में निकालना भी मैं सिखा दूंगा, ठीक है, मैं सिखा दूंगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। क्या करा है कि क्रमिक, क्रमिक बट्टा के बारे में बोला है कि बीस और दस का क्रमिक छूट बताइए। क्रमिक छूट, समतुल्य बट्टा, एकल बट्टा, ये सभी के सभी एक ही मतलब देते हैं। क्रमिक बट छूट, समतुल्य बट्टा, एकल बट्टा, आप इससे डरिएगा मत। अगर आपके एग्जाम में समतुल्य बट्टा आ जाए, क्रमिक बट्टा आ जाए, तो आप इससे बिल्कुल नहीं डरिएगा। सबका इंग्लिश क्या होता है, सक्सेसिव, सक्सेसिव, लगातार, ये सब सक्सेसिव के ही हिंदी है, क्रमिक, समतुल्य, एकल। क्लियर है। अब आपको क्या दिया, जब भी हम बोले हैं ना आपको कि ए और बी का समतुल्य बट्टा निकालना हो तो आप क्या करो, ए प्लस बी माइनस का साइन दो, यहाँ पे ए इंटू बी अपन हंड्रेड कर दो, ठीक है, जिसे ये फार्मूला भी कहते हैं लोग। लेकिन आपको इतना फार्मूला हम कभी नहीं देंगे। मैं जैसा कि पहले ही क्लास में बोल चुका हूँ कि मैं फार्मूला से बहुत दूर रखता हूँ बच्चों को, ठीक है। अब आपको कैसा करना है, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बीस और दस है, समझिएगा, समझिएगा इस चीज़ को, ठीक है। आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आपको इस पर यही पुट करिए ना, ये बीस और दस को आप ऐड करिए और माइनस बीस और इंटू आप दस कर दो और अपन हंड्रेड कर दो। ये जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, बीस और दस तीस हुआ, तीस माइनस दो करोगे आप तो क्या होगा आपका समतुल्य बट्टा अट्ठाईस, और यहाँ पे प्रतिशत लगाओ, यानी कि अट्ठाईस प्रतिशत, option C is right answer. Clear है। अब हम आपको बताते हैं और एक तरकीब। देखिए ये छूट ही पूछा है ना, छूट पूछा था अट्ठाईस परसेंट का मिलेगा। एक काम करो, आप लेट अगर कर लो सौ रुपया, सौ रुपया पे पहले बीस रुपया का छूट देते हैं तो कितना होगा, अस्सी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम बीस रुपये का छूट देती हैं। फिर यहाँ पे आपको दस परसेंट का अगर आप छूट दो, क्योंकि बीस और दस पूछ रहा है ना, तो आप क्या दोगे यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा आपका बहत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे कितना छूट मिला आपको, आठ मिला। तो बीस और आठ को अगर आप ऐड करोगे तो इन दोनों का वैल्यू क्या होगा आपका, अट्ठाईस रुपये छूट मिला। टोटल छूट कितना मिला आपको, अट्ठाईस रुपये मिला, ठीक। तो ये आपका सी नहीं, ना कि आपका तीस आंसर हो जाएगा, हमेशा ख्याल रखिएगा। बीस और दस को आप ऐड कर दो और तीस कर दो, ये आपका गलत आंसर हो जाएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। और ये ऑप्शन में रहेगा पहले ही, ताकि आप गलती करो, बहुत चालाक होते हैं, ठीक है। तो उसी चालाकी को हम लोग सीखेंगे, हर एक चीज़ को हम लोग सीखेंगे, ठीक है, कि कहाँ पे बच्चों से गलतियाँ होती हैं। मैं आपको बेफिक्र रहिए, मैं बताऊंगा, क्लियर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के तरफ। ये है आपका सिक्स, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आपको इसको कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूँ।
आप क्या देखो यहाँ पे दो के पावर इकसठ है, दो के पावर बासठ है, तिरसठ है, चौंसठ है। आप क्या करो यहाँ पे कि दो के पावर इकसठ को आप कॉमन कर लो, ठीक है। आप यहाँ पे दो के पावर इकसठ को कॉमन करो तो यहाँ पे क्या बचेगा, दो के पावर जीरो, ठीक है। यहाँ पे क्या बचेगा आपका, दो के पावर जीरो बचेगा, बताइएगा एक बार। यहाँ पे क्या बचेगा आपका भाई, दो के पावर जीरो और दो के पावर जीरो, यानी किसी भी नंबर के अगर पावर जीरो होगा तो उसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, जैसा कि आप जानते हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा आपका, वन हो जाएगा और प्लस यहाँ पे क्या बचा, दो बचा, ठीक है। चूंकि ये इकसठ है तो यहाँ पे पावर एक होगा तभी तो ये बासठ होगा, तो यहाँ पे दो बच गया, यहाँ पे आपका चार बच गया, यहाँ पे आपका क्या बचा बताइए, यहाँ पे आपका आठ बच जाएगा, आठ नहीं कितना बचेगा यहाँ पे, दो था ना, तिरसठ के जगह पे चार, दो हुआ और यहाँ पे तीन हुआ तो यहाँ पे आपका आठ हो गया, ठीक है। क्लियर है। पूछा क्या है कि पूर्णतः विभाजित किससे होगी, तो दो के पावर ये इकसठ है और आप इन सबों को आप ऐड करोगे तो क्या होगा आपका पंद्रह होगा, ठीक है। तो ये किस नंबर से ये जो आया वो किससे कटेगा, तो ये हमेशा याद रखिएगा, ये पंद्रह का अगर हम जितना फैक्टर होगा, यानी कि पंद्रह का फैक्टर एक तीन होगा और एक आपका पाँच होगा और एक आपका खुद पंद्रह होगा, तो ये तीन नंबरों से कटेगा, पंद्रह तीन और पाँच से कटेगा हमेशा। तो आपके ऑप्शन में क्या है, पाँच है, तो पाँच को टिक कर दीजिए। अगर ऑप्शन में तीन होता तो तीन को टिक करते हैं, अगर ऑप्शन में पंद्रह होता तो आप पंद्रह को टिक कर देते हैं। क्लियर है, बहुत सुंदर। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कह रहा है कि आपको क्या दिया हुआ है, ए अपन बी, यानी ए बाई बी आपको सिक्स बाई सेवन दिया है, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या दिया है सिक्स बाई सेवन और बी बाई सी आपको इक्कीस बटा बारह दिया। आपसे पूछा क्या है, C square minus A square बटा C square plus A square. आपको क्या करना है, कुछ नहीं, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपको डरने वाली बात नहीं है। आप क्या करो, यहाँ पे हम क्या करते हैं यहाँ पे कि हम ए, ये हमेशा क्या है, ये क्या चीज़ का फॉर्मेट दिख रहा है, सी बाई ए या फिर ए बाई सी, इसी का फॉर्मेट हमको दिख रहा है यहाँ पे। तो इसी के फॉर्मेट में हम इसको तोड़ देते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ए अपन बी है उसको हम बी बाई सी से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो क्या होगा, बी से बी कैंसिल होगा तो ये ए अपन सी हो जाएगा। लेकिन ए और बी का वैल्यू क्या था, छः अपन सेवन और यहाँ पे क्या था आपका इक्कीस बटा बारह, सत्तरी का इक्कीस और ये होगा छः दूनी बारह, यानी आप कह सकते हो कि ए बाई सी आपका क्या आया है, तीन बटा दो आया है। तो ए स्क्वायर और आपका सी स्क्वायर क्या होगा, तो आप कहोगे नौ बटा चार होगा, ठीक है। अब हम इस चीज़ को आपको इरेज करते हैं, बस इतना याद रखना ए स्क्वायर और सी स्क्वायर का वैल्यू नौ और चार आया था, ठीक है। तो हम यहाँ पे आपको लिख देते हैं कि ए स्क्वायर का वैल्यू आपका नौ आया था और यहाँ पे आपका सी स्क्वायर का वैल्यू जो है वो आपका चार आया था। अब आप समझिएगा कि ये जो चीज़ लिखा गया है तो हम क्या करेंगे, अगर सी स्क्वायर में अगर दोनों तरफ सी स्क्वायर से भाग दे दे और माइनस ये ए स्क्वायर था, यहाँ भी अगर हम सी स्क्वायर से भाग दे दें तो क्या फ़र्क पड़ता है, और बटा में जो है यहाँ भी अगर हम सी स्क्वायर अपन सी स्क्वायर कर दें और प्लस ए स्क्वायर बटा में सी स्क्वायर कर दे तो क्या होगा, ये वन होगा और ये भी वन होगा, यानी कि आप कह सकते हो। और A square by C square का वैल्यू क्या है आपका नौ और चार है, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हो आप, one by nine by four upon one plus nine by four, ठीक है। तो ये क्या होगा, नौ चार तेरह, और यहाँ पे क्या होगा, चार माइनस नौ यानी पाँच माइनस पाँच बटा तेरह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये चार और चार तो लास्ट में कैंसिल हो जाएंगे, तो माइनस पाँच अपन तेरह इसका करेक्ट आंसर हो गया, यानी option C is right answer. देखिए चीज़ों को कैसे करना है और कैसे समझना होता है, इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा आप फोकस करिए, ठीक है, क्योंकि सभी आपको बता देंगे कि होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, ये सभी चीज़ यहाँ पे आपको मिलता है योद्धा के, योद्धा के प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। ऐसे ही नहीं, मैं बार बार बता रहा हूँ कि योद्धा अपना पहचान बनाया हुआ है, बिल्कुल ऐसे नहीं, ठीक है, कि सफलता ही हमारी पहचान है। तो बिल्कुल आप अगर सफल होना चाहते हैं आप ज़रूर योद्धा से जुड़िए। आप सभी स्टूडेंट से हम कहना चाहेंगे आप जितना से हो सके अपने दोस्त और मित्रों में आप शेयर करिए इस वीडियोज़ को, ताकि हर एक स्टूडेंट, हर वो गांव का स्टूडेंट जिसके पास अभी ऑफलाइन क्लासेस अवेलेबल नहीं है, फिलहाल तो लॉकडाउन की वजह से ऑफलाइन क्लासेस एक भी नहीं चल रही हैं, तो आप हमेशा याद रखिए कि आप यहाँ से भी आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप पहले से कुछ पढ़े हो तो। अब चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है देखिएगा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। मैं हमेशा से बोल रहा हूँ कि सारे क्वेश्चंस आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप यहाँ पे घटाओगे तो क्या होगा, आठ माइनस पाँच तो ये तीन होगा, छः माइनस तीन तो यहाँ पे तीन होगा। देखिए कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सात और माइनस तीन करिएगा आप तो क्या होगा, ठीक है, ये भी आपका ब्रैकेट में होगा तो यहाँ पे चार होगा, ये भी यहाँ पे जो था वो आपका ब्रैकेट में ही था, ठीक है, सात, तो सात माइनस तीन आप करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे चार और ये माइनस छः माइनस चार यहाँ पे दो, ठीक है, छः माइनस और यहाँ पे बचेगा चार, छः माइनस चार आप करोगे तो यहाँ पे बचेगा दो, और दस माइनस दो आप करोगे तो क्या होगा आपका ऑप्शन डी यानी आठ, आठ इज राइट आंसर। देखिए कितना शानदार और कितना कम टाइम में हम इसको सॉल्व कर दिए। बस आपको समझाने में थोड़ा सा हम स्लो समझाते हैं, थोड़ा सा आपको अच्छे तरीके से बताते हैं, इस वजह से टाइम लगता है, वरना बिल्कुल ये समय का कोई मतलब ही नहीं बनता। ये दस क्वेश्चन आप चाह के चाहोगे तो आप कम से कम चार मिनट में कर लोगे, कम से कम, ठीक है, चार मिनट में कर लोगे। पाँच मिनट तो बहुत है, पाँच छः मिनट आपके लिए बहुत है, हमेशा याद रखिएगा। अब जो इस क्वेश्चन को देखते हैं हम, क्या कह रहा है इस क्वेश्चन को देखिए कि ए और बी का कुल वेतन जो है वो इक्कीस सौ रुपये है। ए अपने वेतन का अस्सी प्रतिशत और बी सत्तर प्रतिशत खर्च करते हैं। अच्छा एक बात बताइए कि ये जो ए है अगर अस्सी प्रतिशत खर्च कर देता है तो बचाता कितना है आपका बीस प्रतिशत, यानी कि बीस प्रतिशत का अगर आप फैक्टर करोगे तो एक बटा पाँच होगा। तो हम यहाँ पे अब प्रतिशत ना लिखिए, आपको डायरेक्ट हम एक बटा पाँच लिख देते हैं। और यहाँ पे ये किसके बराबर है रेशियो में, चार के बराबर है, चूँकि यहाँ पे देखिए आप बचत लिया हुआ है। फिर यहीं आप करो तो यहाँ पे आपको बी क्या मिलेगा कि बी जो है वो अपना तीस प्रतिशत यानी कि तीन बटा दस जो है वो देखिए सत्तर परसेंट खर्च करता है तो बचाता क्या है, बी अपना तीन बटा दस बचाता है, जो कि आपका क्या है तीन के बराबर है। तीन से ये तीन कैंसिल हुआ तो ये बीस कितना हो गया आपका दस हो गया, और ये ए जो है वो कितना आ गया आपका बीस हो गया। ठीक है, आप बताइए अब इस बीस और दस का अगर आप रेशियो निकालना चाहें, इस बीस और दस का अगर आप रेशियो निकालना चाहेंगे तो क्या होगा, दो और तीन होगा, सॉरी दो और एक होगा, यानी कि तीन का वैल्यू जो है वो आपको कितना दिया हुआ है इक्कीस सौ दिया हुआ है, समझिएगा। तो एक का वैल्यू कितना होगा आपका सात सौ होगा। ठीक, और पूछा क्या आपका ए का वेतन पूछा है तो ए का वेतन कितना था आपका, यहाँ पे रेशियो में दो था, एक का वैल्यू सात सौ है, तो आप खुद बताओ कि दो का वैल्यू कितना होगा चौदह सौ, यानी कि option B is right answer. Clear. देखिए चीज़ों को कैसे समझा रहे हैं हम, ठीक है, तो चौदह सौ आंसर आया, कैसे आया आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम दसवां क्वेश्चन की तरफ। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चार सौ रुपये पर चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से छः माह का साधारण ब्याज क्या होगा। जब भी आप देखिए कि अगर जो रेट है अगर आपका प्रति वर्ष के लिए है, यानी कि अगर एक वर्ष के लिए है और पूछा क्या है आपको छः माह के लिए ऐसा ही पूछा है, तो आप रेट का क्या होगा आधा लगेगा। ठीक, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं आप कि अगर एक साल का चार प्रतिशत के हिसाब से निकालेंगे तो क्या होगा मेरा सोलह होगा। क्यों, आप बताते हैं आपको कि हम चार सौ का चार प्रतिशत निकालेंगे वही मेरा एक साल का पूरा ब्याज होगा। यहाँ से ये कैंसिल हुआ तो क्या हो गया आपका सोलह होगा। लेकिन हमसे पूछा क्या प्रश्न में छः माह का, तो बारह महीने का सोलह रुपया है तो छः महीने का कितना होगा, तो दोनों तरफ आठ रुपया होगा, यानी अगर हम दोनों तरफ दो दो से अगर भाग दे दे तो हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा आपका आठ रुपया, यानी कि option D is right answer. तो देखें कि हम लोगों ने कैसे चुटकियों में दस के दस सवाल को ख़त्म कर दिए हैं। ठीक है, किस तरीके से हम दस के दस सवाल को ख़त्म कर दिए हैं। एक बच्चा जो है वो कल के क्लास में पूछा था, एक क्वेश्चन पूछा था, मैं उसको एक बार जिक्र कर देना चाहता हूँ, अगर वो हमें सुन पा रहे हैं तो एक बार कमेंट करिएगा। वो क्वेश्चन क्या कह रहा था, ठीक है, वो क्वेश्चन था कि एक आयत है, ठीक है, समझिएगा, एक आयत दिया हुआ था और आयत का पेरीमीटर दिया हुआ था 98, समझिएगा, परिमाप आपका 98 दिया हुआ था और विकर्ण जो है वो आपको 41 दिया हुआ था, उसका एरिया पूछा था, तो मैं लिख दिया था यहाँ पे 40 और यहाँ पे 9, ठीक है, और मैंने बोल दिया कि नचौ का छत्तीस तीन सौ साठ इसका एरिया होगा। ठीक, जाहिर सी बात है कि उनको ये चीज़ समझ में शायद नहीं आया हो, तो मैं एक बार आपको क्लियर करा देना चाहता हूँ कि आप जब भी राइट ट्रायंगल पढ़िएगा तो आपको कुछ ट्रिपलेट्स मिलेंगे, हमेशा याद रखिएगा मेरे भाई। राइट ट्रायंगल, यहाँ भी एक राइट ट्रायंगल बन रहा है, आप इस चीज़ को समझिए, और जिसका ये क्या है चालीस और ये नौ होगा तभी ये इकतालीस संभव होगा, आप हमेशा याद रखिएगा। जब यहाँ पे चालीस और यहाँ पे आपका नौ होगा तभी यहाँ पे इकतालीस संभव होगा। और कैसे आप देख लो, इकतालीस का अगर आप स्क्वायर करोगे तो क्या होगा आपको सोलह सौ इक्यासी होगा, और ये चालीस का अगर स्क्वायर करो तो सोलह सौ और नौ का स्क्वायर करोगे तो इक्यासी, आप ऐड करोगे तो सोलह सौ और इक्यासी यानी कि सोलह सौ इक्यासी ही आ जाएगा। तो यहाँ पे इकतालीस तभी होगा जब ये लंबाई या फिर चौड़ाई चालीस और नौ हो, या फिर ये नौ हो और ये चालीस हो, ठीक है। लेकिन हमें एरिया पूछा था, ना कि हमसे लंबाई और चौड़ाई पूछा था। जब भी हमसे एरिया पूछेगा तो आप बताओ चालीस गुणे नौ करें या फिर नौ गुणे चालीस करें, कोई फ़र्क पड़ सकता है क्या? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। तो हम क्या कर सकते हैं, नौ चौका छत्तीस तीन सौ साठ बता दिए, लेकिन अगर हमको लंबाई चौड़ाई पूछता तो भाई साहब हम इस तरीके से नहीं बना पाते, ठीक। और आप हमेशा ख्याल रखिए कि लंबाई और चौड़ाई के लिए आपको फिर लंबा चौड़ा एक इतिहास लिखना पड़ेगा मैथ्स में, ठीक है। तो जो क्वेश्चन आपके आते हैं, जिस तरीके से पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चंस मैंने रखा है, कुछ भी नहीं हम अपने मन से नहीं रखे हैं। हमेशा याद रखिएगा जो आपका ट्रेंड है, जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्हीं सारे क्वेश्चनों को मैं रखा हूँ, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, हम लोग मिलते हैं फिर कल एक बजे, तब तक के लिए आपसे अलविदा, ठीक है। अपना ख्याल रखिए, अपने प्रैक्टिस सेशन को जारी रखिए, कंटिन्यू रखिए और अपने गोल को अपने अचीव करने के लिए हर एक एक जोश लगा दीजिए, जान लगा दीजिए, हर एक वक्त अपना अपने पढ़ाई में दीजिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही, हम मिलते हैं कल एक बजे। चलिए अपना ख्याल रखिए।